नमस्कार दोस्तों प्राकृतिक रस्मई चनल में आज आपका स्वागत है आज मैं आपको भुट्टे का चटपटा वड़ा बनाना बताती हूं जिसके लिए मैंने दो भुट्टे ले रखी यह स्वीट कॉन है थोड़ा मुलायम बुट्टा है आप मुलायम भुट्टा ही ल आप से बाइंड के लिए खाली पड़ेगा अगर आपके पास चावल काटन नहीं है आप बेशन, कॉर्ण फ्लोर यह इस्तमाल कर सकते हैं अगर भुट्टा हूँ नहीं है तो आप भुना हुआ चनल पीसके उसमें इस्तमाल कर सकते हैं और मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च अधा निमू है और यह दो भुट्टे हैं इसे हम बनाएंगे अच्छा चट पटा वड़ा जो बच्चों की बहुत पसंद आएगा और पड़ों को यह बहुत पसंद आएगा धुट्टे में बहुत फोलिक एंसीड होता है और फाइबर भी बहुत ज्यादा होता है और डा अधाना डालने के जरवत नहीं पड़ती है और तलने के लिए मैंने सर्सो का तेल रखा है अब मैं बताती हूं इसको बनाने का तरीका अब देखें इस भुट्टे को हम ऐसे कदू कस कर लेंगे अगर आपके पास जो फ्रोजन को बजार में मिलता है इसके बीच जो मिलते ह आप मिक्सी में दरदरा पीसिएगा आपको पेच नहीं बनारा है अगर अगर ऐसा है तो आपको प्रोजने गट्दू कस करें पीच तो चलिए मैं आपको इसको प्रोजने अब मोटे वाले से कदवीच रहेगा तो ज़़धा बनारीगा अब इसको कद्दू कस कर लिए ना पूरा कद्दू कस कर लिए अगर ऐसे एक एक दाना भी गिर जाए तो भी कोई परिशानी नहीं है अब हम इसमें सारा समान मिला लेंगे इसमें पुदिना, कटा हुआ, मिर्च, अधरक इशिमला मिर्च, हरा धनिया, अजवाइन और जीरा आप चाहें तो इसमें तोड़ी हल्दी भी डाल सकते हैं हल्दी भी ऑप्सिनल है इसमें नीबु नी चोड़ दिया, आधा नीबु नी चोड़ दिया, क्योंकि स्वेट कॉर्ण मीठा होता है तो थोड़ा नीबु नी चोड़ने से खटा और मीठा और मिर्च के वज़ा से तीखा और नम्कीन, सारा स्वाद मिला जुला इसके अंतर आएगा तो बहुत ही देश्टी लगेगा, अब इसमें डालेंगे नमक, नमक आप अपने स्वाद के अंसान डालेगा, आप बनाने से पहले एक टेस्ट कर लिएगा, मिक्स करने के बाद, तोड़ा सा काला नमक, तोड़ा थोड़ा चावल का पावडर, जिया करेंगे, चावल का आटा जादा नहीं होना चाहिए, जब हम भाइन करेंगे 예वि, वह यहरा ही हम, चावल रगर की मिलानी की जरूद नहीं है, सुभ में पानी हे, प्रुटे प्रुटे अभी थो बड़ा से चाव लॉर मिलाएंगे नहीं तो टेल में डालेंगे तो भट जाएगा यह देखे हमारा मिक्षर बनके त्यार हो गया जब इसको हाथ पर एसा इस आप रखिए गाए यह बूली अच्छे बढ़ने लगें तब आप अब कि मिक्षे हो गया वह जयादा चावल कांडा भी रहला और भाध कम नहीं करना इए depends staff चख च चर बनाएं जाए जब तक तक इसको पांच मिन तक हम रच देंगे तब तक कडाही को कर्म करेंगे उसमें तेल जालेगे तुसमें चाह्यप चाहिए तो तक पर सेलो भी कर सकते हैं लेकिन क्योंकि वडा है तो वडा थोड़ा भी अच्छा लगता है तो मैं आज आपको वडाइ करके बताहूंगी की आप बाशने सेलो खेछें के वाव मयं चमें आपको खेंगे अपतर वकरी के लिई निम्हाल की यह को लगका कि एek दिया है आप उसको यूज करिए उसको उसमें फ्राइ करिए अब यह जब तक यह तेल गरम हुआ उसको पांच मिनट हो गया और यह भी सेट हो गया है बैटर अब हम इसमें ऐसे वड़े की तरह गूलियां बनाके तो फिर गरम तेल में डालेंगे अगर यह रेसिपी वड़ा मेरा पसंद आये तो आप मेरी चानल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और लाइक करिएगा और शेयर करिएगा अब चोटे बड़े जिस ताइज में भी आप बनाना चाहते हैं आप इसको करके ते गरम तेल में डालेंगे तो चोटे चोटे चार चार बड़े एक साथ बनांके आप इसको फ्राइब करिएगा तो तो पाले बाले डाले ताके अचिस हो बाफ बनाना चाहते हैं आज को मर्ध्यम कर लिए इस तरह से बड़े बनाने पर बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं बड़ों को भी आप सुबे के चाय के समय शाम की चाय के समय जब भी आपका खाने का चट पड़ा कुछ खाने का मन करें आप इस तरह से बड़े बना के जरूर खाईए आपको जरूर पसंद आएगा इसको हम सुने रहा होने तब इलेके ऐसा थोड़ा से क्रिस्पी करके प्राइ कर लेंगे सर्सों के तेल को पहले अच्छे से गरम हो जाने दीजेगा जब उसमें अच्छे से धुमा उठने लगे तो आप चाहे तो थोड़ा बंद कर दीजेगा इसको एकदम उसे मठ डालेगा नहीं तो बड़ा जल जाएगा उसके बाद प्रिल आप थोड़ा सा धुआ जब धंडा ग्याता हो जाया तब फिर से गयाण संदागल लीजे घ्ये तो फोड़ा फिर से गयं यह तो प्रिस जाला लीजेगा जाया च्छे सर्सों का दर्ख दाए ऐसके तो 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 बन कर लिचे चाहे तो भी चाहे predators चाहिकर बंद कर लीजेए बाद थोड़ा सा अगर नॉरमल होने अब इसको अच्छे से टिशू पेपर पे या आस पे करके प्लेट में निकाल लीजिए और मैं इसी तरीके से बाकी वड़े भी बना के तल के निकाल लिके फिर आपको दिखाती हूं यह देखे हमारे वड़े अच्छे से बन के तियार हो गए है आप चाहे तो इसको साथ काई चाहे हरी चतनी के साथ काई यह अगर आपको पसंद आई होगी अगर आपको पसंद आई तो आप कमेंड बॉक्स में जाकर आपने विचार रखिए और कोई सुझाओ देना है तो नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए आप बैल आइकन को जरूर दबाएए जब तक मैं नई वीडियो लेकर आती हूं तब तक के लिए नमस्कार